हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम आपको एक नया सब्जेक्ट कह सकते हैं, सब्जेक्ट तो नहीं होगा, यहाँ पर हम नया टॉपिक स्टार्ट करने चल रहे हैं, ठीक है। विश्व का भूगोल, World Geography, ठीक है। World Geography हमने इंडियन geography और एंशिएंट हिस्ट्री पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया है। Handwritten notes में पूरा कंपाइल पीडीएफ आपको Telegram पे मिल जाएगा। जो लोग नहीं डाउनलोड किए हैं वो जो जाकर डाउनलोड कर लीजिए। हम कैसे पढ़ाते हैं, जो बच्चे नए होंगे वो जान लीजिए। यहाँ पर आपका घटना चक्र जो पूर्वावलोकन है उसी का शॉर्ट नोट्स बनाया जाता है, ठीक है। हर एक मैप में आपका शॉर्ट नोट्स बनाया मैप से के थ्रू, ताकि आपको हर चीज़ें याद हो सके, ठीक है। इस पीडीएफ को आपको फ्री में प्रोवाइड किया जाता है, यहाँ पर कोई पैसा नहीं लिया जाता, ठीक है। हर चीज़ को आपको इस तरह से बता दिया जाता है कहानी की तरह कि ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है। और मैप मैं इसलिए लाता हूँ कि मैप जल्दी विजुलाइज होता है, ठीक है। हर चीज़ को एक मैप में थ्रू आपको काफ़ी लंबे समय तक याद ही रह जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आज हम शुरू कर रहे हैं World Geography. ज़्यादा लेक्चर इसका नहीं लूँगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा इसी महीने में World Geography ख़त्म कर देंगे। इसके बाद आपका मॉडर्न हिस्ट्री चलेगा, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री का भी नोट्स बन रहा है, जैसे ही उसका एक मैराथन टाइप वीडियो आने लायक हो जाएगा मैं उसका मैराथन टाइप वीडियो ला दूंगा, ठीक है। मैरा मतलब मॉडर्न हिस्ट्री का। तो चलते हैं हम यहाँ पर शुरू करते हैं। इस पीडीएफ को आप चाहे डेली डाउनलोड कर लीजिए Telegram से, या हम कंपाइल देंगे उसको डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। क्योंकि जब ख़त्म हो जाता है तो मैं एक कंपाइल पीडीएफ दे देता हूँ। Telegram ज्वाइन करने का आपका ये बेनिफिट होगा, जितने भी घटनासार के, जितने भी आय दृष्टि के, क्रोनिकल के क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू फॉर्म में, वो मैं करवाता हूँ वहाँ पर, ठीक है। तो चलते हैं हम यहाँ पर शुरू करते हैं। अगर आपको अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब लाइक कर दीजिएगा, हमारा मोटिवेशन बनाइएगा, ठीक है, ताकि मैं आपको इस प्रकार के नोट्स पढ़ा सकूँ, ठीक है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं, ठीक है। विश्व का भूगोल, ठीक है। विश्व के भूगोल में मैं इतना आपको मैप करवा दूंगा कि पूरा World Geography आपको रट जाएगी, ठीक है। अब देखिए ब्रह्मांड, इससे बड़ा कोई नहीं है, ठीक है। अब देखिए ब्रह्मांड की उत्पत्ति का अगर सिद्धांत देखा जाए तो कौन सा सिद्धांत सबसे इम्पोर्टेंट माना जाता है? तो सबसे इम्पोर्टेंट सिद्धांत ब्रह्मांड की उत्पत्ति में बिग बैंग थ्योरी, जिसको महाविस्फोट सिद्धांत बोला जाता है, यही सबसे इम्पोर्टेंट सिद्धांत माना जाता है। कौन सा? बिग बैंग थ्योरी, महाविस्फोट का सिद्धांत। आप सोचेंगे बिग बैंग थ्योरी तो इसका नाम भी किसी ने दिया होगा कि बिना कि, किसी नाम दिए ऐसे थोड़ी बिग बैंग लगा दिए, ठीक है, ऐसा नहीं। तो नाम कौन दिया था? बिग बैंग सिद्धांत के जो प्रतिपादक थे वो कौन थे? जॉर्ज लेमेतियार थे। और बिग बैंग नाम दिया था फ्रेड होयल ने दिया था, ठीक है। ये उन्नीस में फ्रेड होयल ने बिग बैंग नाम दिया था। और अगर बिग बैंग सिद्धांत के प्रतिपादक पूछा जाए जॉर्ज लेमेतेयर, ठीक ठीक है, ये दोनों याद रखेंगे, बिग बैंग थ्योरी के प्रतिपादक और बिग बैंग नाम किसने दिया था, उन्नीस सौ उनचास में फ्रेड होयल ने दिया था। अब यहाँ पर देखते हैं आकाश गंगा के बारे में बात करते हैं। आकाश गंगा के अगर बारे में हम बात करते हैं, इसका शेप किस प्रकार से होता है, मतलब इसी ब्रह्मांड का ही एक भाग है आकाश गंगा, ठीक है। इसका शेप इलिप्टिकल होता है, स्पाइरल और इरेगुलर होता है, ठीक है। आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को 25 करोड़ वर्ष लगते हैं, ठीक है। याद रखेंगे कितना साल लगते हैं, 25 करोड़। हमारी पृथ्वी किसकी परिक्रमा करती है, हमारी पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है और सूर्य भी किसी की परिक्रमा करता है। जैसे पोस्ट होती है, अगर एक ग्रुप सी का व्यक्ति है तो वो ग्रुप बी के नीचे होगा और ग्रुप बी वाला भी किसके ऊपर नीचे होगा, ग्रुप ए के नीचे होगा। तो ऐसे ही जैसे पोस्ट में होता है कि वो उसके अंडर काम करता है, वो उसके अंडर, ऐसे इसमें भी होता है। सूर्य पृथ्वी किसके अंदर, सूर्य की चारों तरफ परिक्रमा करती है और सूर्य भी आकाश गंगा की परिक्रमा करता है, ठीक है, आकाश गंगा की परिक्रमा करता है जिसको मिल्की वे कहते हैं, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर ग्रहों की उत्पत्ति के सिद्धांत में ग्रहों की उत्पत्ति के संबंध में परिकल्पनाएं, ये देखिए कौन कौन से परिकल्पना है, ठीक है। तो इसमें देख लीजिए एक कौन सा अद्वैतवादी मोनिस्टिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। जो अद्वैतवादी अद्वैतवादी मोनिस्टिक कॉन्सेप्ट है उसमें कांट की वायव्य राशि की परिकल्पना की जाती है और एक लाप्लास की निहारिका परिकल्पना है। तो लाप्लास की निहारिका परिकल्पना, कांट की वायव्य राशि की परिकल्पना, जिसको लाप्लास की नेबुलर हाइपोथेसिस कहते हैं, ठीक है। नेबुलर हाइपोथेसिस लाप्लास का जो है ये इसको कहते हैं, जो निहारिका परिकल्पना इसको नेबुलर हाइपोथेसिस करते हैं। ये अद्वैत परिकल्पना है, मोनिस्टिक कॉन्सेप्ट है। एक डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट होता है, ये थोड़ा सा ऐसा याद कर लीजिए, हो सकता है आपसे कभी पूछ लिया जाए कि लाप्लास की कौन सी ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो नेबुलर हाइपोथेसिस कॉन्सेप्ट है। अगर अद्वैत मतलब द्वैतवादी कॉन्सेप्ट डुअलिस्टिक देखते हैं तो चैम्बरलिन तथा मोल्टन की ग्रहाणु परिकल्पना है, प्लेनेट स्मिलल हाइपोथेसिस, ठीक है, ये है। और जेम्स जीन्स और सर हेराल्ड जेफ्रीज की ज्वारीय परिकल्पना है, टाइडल हाइपोथेसिस है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखते हैं यहाँ पर एच एन रसेल की दैतारक जो आपकी वो है बाइनरी स्टार थ्योरी किसकी है, एच एन रसेल की। आप सोचेंगे ये कहाँ पर पढ़ा जाता है, कभी-कभी ये क्वेश्चन आपके पेपर में पूछ लिया गया है, ठीक है, कि कांट की कौन परिकल्पना है, चैम्बरलिन की कौन सी परिकल्पना है, ठीक है।
एच एन रसेल की कौन सी परिकल्पना, तो बाइनरी स्टार थ्योरी किसकी है, एच एन रसेल की। तो ऐसे थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, ज़्यादा दिमाग मत लगाइएगा, कभी कभी पूछ लिया जाता है। तो दो ही पार्ट में भी डिवाइड है, अद्वैतवादी परिकल्पना, अद्वैतवादी जो मोनिस्टिक और डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट कहते हैं, ठीक है। अब देखते हैं, अब आपका शुरू होता है इम्पोर्टेंट फैक्ट कुछ देखते हैं। वह सीमा जिसके बाहर तारे सूर्य के आंतरिक रूप से ग्रसित होते हैं, मतलब जिसके बाहर है तारे आंतरिक रूप से ग्रसित होते हैं, मतलब यही होगा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं। तो यहाँ पर आंतरिक रूप से मृत्यु से ग्रसित होते हैं, यहाँ पर मृत्यु लिख दीजिए तो ज़्यादा सही हो जाएगा। मृत्यु से ग्रसित होते हैं वो चंद्रशेखर सीमा कहलाती है, ठीक है। कौन सी सीमा कहलाती है? चंद्रशेखर सीमा। अगर मैं कहूँ तो जिसके बाहर तारे मृत्यु रूप से ग्रसित होते हैं वही चंद्रशेखर सीमा है। कृष्ण से ब्लैक होल का सिद्धांत का किसने प्रतिपादन किया था? एस चंद्रशेखर ने, ठीक है, एस चंद्रशेखर ने। इन्होंने ब्लैक होल के कृष्ण छिद्र, इसको हिंदी में कृष्ण छिद्र भी बोलते हैं, कृष्ण छिद्र का प्रतिपादन किया था। जिस गैलेक्सी में हमारा सौरमंडल स्थित है उसका नाम क्या है? मंदाकिनी या आकाश गंगा या दुग्ध मेखला कहते हैं। तो हमारा जो सौरमंडल है, क्योंकि हमारा भी सौर, हमारे जैसे कई सौरमंडल हैं, ठीक है, यहाँ पर, और हम और आकाश गंगा जैसे कई आकाश गंगा हैं, ठीक है, मतलब मतलब गैलेक्सी हैं, तो ठीक है, तो हमारा भी एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है। तो जो हमारा जो सौरमंडल है, हमारे सौरमंडल में कौन कौन से आते हैं? फिर सूर्य हो गया, बुध आपका शुक्र हो गया, बृहस्पति हो गया, ये सब हो गए, ये सब आते हैं, ठीक है। तो ये सब जितने भी हैं ये सब आते हैं, वो हमारा सौरमंडल है। तो हमारा सौरमंडल अगर आपसे पूछे किसमें है, तो हमारा सौरमंडल किसमें है? मंदाकिनी, उसका नाम क्या है? मंदाकिनी या आकाशगंगा या दुग्ध मेखला कहते हैं। जिस तारामंडल में ध्रुव तारे का संकेत प्राप्त होता है उसे सप्तऋषि कहते हैं। गैलेक्सियों के अनंत समूह के रूप को भंडार कहते हैं, ठीक है। जैसे आकाशगंगा है हमारी ना, ऐसे ढेर सारी गैलेक्सी हैं, तो मान लीजिए ढेर सारी गैलेक्सी, तो जब उसका समूह हो जाएगा तो वही ब्रह्मांड बन जाता है। हमारी आकाशगंगा के सबसे चमकील चमकीले तारों का समूह ओरियन नेबुला कहलाता है। क्या कहलाता है? और ओरियन नेबुला। अभी आप फिगर नहीं देखे हैं, अब हम फिगर को दिखाएंगे आपको, ठीक है। अब देखें तारे का रंग सूचक, अगर तारा किस कलर का है तो वो तापमान के उसको सूचक है, ठीक है। उसका कलर ये बताता है, जैसे क्या आप जब गैस जलाते हैं, जब ब्लू फ्लेम होता है तो आपको लगता है कि ये अच्छा जल रहा है, ठीक है, इसका ताप अधिक होगा। ऐसे ही जो तारा है, कुछ तारे ज़्यादा चमकीले होते हैं, कम चमकीले होते हैं, तो उससे पता चल जाता है उसका ताप कितना है, जो कि बहुत से रिसर्च करने में आसानी हो जाती है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर ये क्या आप देखेंगे, ये हमने इसलिए रखा है कि ये आपका बड़े से छोटा है, ठीक है। तो सबसे बड़ा कौन सा है, तो जुपिटर है सबसे बड़ा, ये तो आपको पता ही होगा, जुपिटर सबसे बड़ा है, ठीक है। दूसरे पे सैटर्न, ठीक है, जिसको शनि कहते हैं, और इसको क्या कहते हैं, इसको बृहस्पति कहते हैं। तो बृहस्पति सबसे बड़ा है, इसके बाद शनि है, इसके बाद यूरेनस है, ठीक है, यूरेनस है, नेपच्यून। मतलब आप अगर एस्टेरॉयड बेल्ट देखेंगे उसके उस साइड, क्योंकि दो भागों में हमारा ये सौरमंडल डिवाइड है, तो एक भाग जो इस साइड जो होता है, ये एस्टेरॉयड बेल्ट मान लीजिए ये वाला पार्ट है, इस साइड जो भाग होता है वो क्या कहलाता है, ये इसमें गैसीय ग्रह होते हैं, और इस साइड जो ग्रह होते हैं, जो सूर्य के इस साइड होते हैं, इसमें वो ग्रह होते हैं जिस पे मिट्टी पाई, मिट्टी मतलब पत्थर उत्थर पाए जाते हैं, ठीक है। और इस साइड जितने ग्रह होते हैं वो उसमें गैस पाई जाती हैं, जैसे जुपिटर है, सैटर्न है, यूरेनस है, नेपच्यून है, ये सब कौन से हैं, गैसीय ग्रह होते हैं, ठीक है। अब देखिए यही सबसे, जुपिटर सबसे बड़ा, फिर सैटर्न है, फिर यूरेनस है, फिर नेप नेपच्यून है, ठीक है। अरुण वरुण इसको बोला जाता है, इसको अरुण बोला जाता है, इसको वरुण। इसके बाद यहाँ पर अर्थ है आपका, अर्थ के बाद वीनस है, अर्थ से छोटा है वीनस, इतना ध्यान रखिएगा। कौन, अर्थ बड़ा है और वीनस छोटा है, वीनस से छोटा मार्स है, उसके छोटा मरकरी है, प्लूटो अब नहीं रखा जाता, ठीक है, इसको हटा ही दीजिए, ये क्षुद्र ग्रह में अब आ रहा है क्योंकि ये सही से परिक्रमा नहीं कर रहा था, इसको हटा दिया गया था, शायद दो हज़ार छः चार में हटा दिया गया था, ठीक है। तो सबसे छोटा मरकरी है, ये तो सबको पता होता है, सबसे बड़ा जुपिटर है, ये भी सबको पता होता है, ये नहीं पूछेगा आपसे, ये पूछेगा कि पृथ्वी से बड़ा मार्स है, ये सही है कथन कि गलत है, तो ये कथन गलत है, पृथ्वी से बड़ा मार्स नहीं है, पृथ्वी से छोटा मार्स है, ठीक है। और दूसरा ये कथन है कि वीनस, तो ये पूछा जाता है वीनस क्या पृथ्वी से बड़ा है कि, क्योंकि ये जुड़वा बहन है, तो ये बहन, ये बड़ी बहन है और ये बहन क्या है, ये छोटी बहन है, ठीक है। तो पृथ्वी बड़ा है और वीनस छोटा, मतलब पृथ्वी शुक्र जुड़वा बहन कहलाती है ना, तो पृथ्वी बड़ी है और ये वीनस छोटी है, तो पृथ्वी शुक्र मार्स मरकरी ये तीनों छोटे हैं, ठीक है। अगर देखा जाए तो, अगर मतलब मैं ये कहूँ कि इस साइड के सिर्फ सबसे बड़ी पृथ्वी है, तो आपको मानना पड़ेगा हाँ इस साइड के सबसे बड़े पृथ्वी हैं पार्थिव ग्रहों में, ठीक है। अब देखते हैं इस साइड देखते हैं, पार्थिव ग्रहों में सबसे बड़ा पृथ्वी है, ये याद रखेंगे, सब कुछ याद रहेगा आपको। अब देखिए यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर हम अभी बता रहे थे, चाहे मरकरी की बात करें, चाहे वीनस की बात करें, चाहे अर्थ की बात करें, चाहे मार्स की बात करें, ये क्या है? ये पार्थिव ग्रह कहलाते हैं। और जो जोवियन ग्रह कहलाते हैं, जहाँ पर क्या होता है जोवियन ग्रह में, जहाँ पर आपका धूल कणों से इस सबसे बने हैं, गैसों से बने हैं, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून। तो ये आठ ग्रह इधर हो गए, चार ग्रह वो चार ग्रह इधर हो गए, चार ग्रह इधर हो गए। अब देखते हैं सौरमंडल में क्या होते हैं, ग्रह होते हैं, बौने ग्रह होते हैं, प्राकृतिक उपग्रह होते हैं, क्षुद्र ग्रह होते हैं, उल्काएँ होती हैं, धूमकेतु होते हैं, खगोलीय धूल होते हैं, ये सभी आते हैं, ठीक है, सौरमंडल में। अब देखिए पार्थिव ग्रह कौन से हैं? बुध, शुक्र, मंगल, पृथ्वी भांति ठोस है, इसलिए इन्हें पार्थिव ग्रह कहते हैं। जोवियन कौन से हैं? बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण गैसीय ग्रह हैं। इनके बड़े आकार के कारण इन्हें जोवियन ग्रह कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका आकार भी बहुत बड़ा होता है, इसलिए जोवियन। जोवियन का अर्थ होता है पृथ्वी के समान, ठीक है। अब देखते हैं सौरमंडल का निर्माण लगभग चार दशमलव छः बिलियन वर्ष पूर्व हुआ था। कितना? चार दशमलव छः बिलियन वर्ष पूर्व हुआ था सौरमंडल का निर्माण। अब यहाँ पर देखते हैं सौरमंडल का वह ग्रह जिसका घनत्व सबसे कम है उसको क्या कहते हैं? उसको शनि कहते हैं। तो सौरमंडल का वह ग्रह जिसका घनत्व सबसे कम है शनि। टाइटन के बाद शनि का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह रिया है। अगर टाइटन देखें तो इसका सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो टाइटन का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो ये मतलब शनि का सबसे बड़ा उपग्रह क्या है? टाइटन है। और अगर टाइटन के बाद देखें तो ये रिया है, ठीक है। शनि के अन्य उपग्रह कौन कौन से हैं? डिपोन, टेथिस, मिमास, एटलस, फाइबे और हेलन आदि ये शनि के अन्य उपग्रह हैं। सबसे चमकीला उपग्रह शनि का कौन है? सनसिलेडस, ठीक है। सनसिलेडस सबसे चमकीला उपग्रह कहलाता है किसका? शनि का, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ है। अब देखिए शनि के अतिरिक्त अन्य ऐसे ग्रह जिन पर वलय पाए जाते हैं कौन कौन से? बृहस्पति है, अरुण है, वरुण है, ठीक है। तो बृहस्पति, अरुण, वरुण शनि के अतिरिक्त ऐसे ग्रह हैं जिन पर वलय पाए जाते हैं, ठीक है। तो बृहस्पति, अरुण, वरुण ये ऐसे ग्रह हैं जिन पर ये वलय पाए जाते हैं, ठीक है। देखिए मैं यहाँ अभी दिखाऊंगा भी, देखिए शनि के ये अरुण, वरुण यहाँ भी वलय पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पृथ्वी से देखने पर शनि का रंग कैसा होता है? पीला दिखाई पड़ता है। अगर पृथ्वी से आप देख रहे हैं तो शनि का रंग कैसा दिखाई देगा? पीला दिखाई देगा। प्रमुख अंतरिक्ष यान जो शनि ग्रह के अन्वेषण हेतु भेजे गए थे पायनियर और कैसिनी हैं।
अब देखिए अक्षीय झुकाव के कारण इसको क्या कहते हैं, लेटा हुआ ग्रह कौन है, अरुण है, ठीक है। अरुण कौन सा, ये देखिए आपका ये यूरेनस, ये किसका है, अक्षीय झुकाव के कारण इसको लेटा हुआ। अगर मैं पूछूं कि लेटा हुआ ग्रह कौन सा है, अरुण बताएंगे आप। अब यहाँ पर देखते हैं शुक्र और अरुण, जिसको यूरेनस भी कहते हैं, शुक्र और अरुण ये अन्य ग्रहों के विपरीत अपने अक्ष पर घूर्णन करते हैं। ये पूरब से पश्चिम की तरफ घूर्णन करते हैं। जैसे हमारी पृथ्वी है, हमेशा पश्चिम से पूरब की तरफ घूमती है, ठीक है। हमेशा याद रखिए, कई बार आपको दिमाग में ये अब कन्फ्यूजन होगा कि हमारी पृथ्वी पूरब से आती है और पश्चिम में चली जाती है, यही आपके दिमाग में होगा। लेकिन इसका उल्टा होता है हमेशा। हमेशा हमारी पृथ्वी किससे, पश्चिम से पूरब की तरफ घूमती है, पूरब से पश्चिम की तरफ नहीं घूमती, पश्चिम से पूरब की तरफ, जो कि दो और ग्रह हैं, शुक्र है और अरुण है। ये कब, कौन से, कब से किधर से किधर घूमती है, ये पूरब से पश्चिम की तरफ भ्रमण करती है, ठीक है। अरुण पर सूर्योदय पश्चिम की दिशा में होता है। जब ये, जैसे जब ये पश्चिम के पूरब, ये पूरब से पश्चिम को जाएगा, तो पश्चिम दिशा में सूर्योदय होगा ही, ठीक है। तो ये याद रखेंगे कि दो ग्रह हैं जो पूरब से पश्चिम घूमते हैं और हमारी पृथ्वी पश्चिम से पूरब घूमती है, ठीक है। तो कैसे याद करेंगे, कैसे याद करेंगे कुछ भी करके, क्योंकि अब देखिए यहाँ पर पूरब है और यहाँ पर पश्चिम है। तो जब ऐसे आएगी हमारी पृथ्वी, ये है फिर ये, मान लीजिए हमारी पृथ्वी यहाँ है तो पश्चिम से इधर आके फिर पूरब चली गई, यहाँ से फिर आ गई यहाँ पर। तो ऐसे याद करिए पश्चिमी देश ज़्यादा स्ट्रांग हैं, ठीक है, मतलब उनके पास हर चीज़ की सुविधा है, तो इसलिए वो ऐसे ही बना लिए अपने हिसाब से, ठीक है। ऐसे ही याद कर लीजिए, पश्चिम से पूरब घूमती है, कभी भूलिएगा मत, ठीक है, कि यही पूछेगा बाद में। अगर हम सूर्य के बारे में देखते हैं, <coughs> सॉरी, सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। सूर्य का वह भाग जो हमें आंखों से दिखाई देता है उसे प्रकाश मंडल कहते हैं, ठीक है। मतलब सूर्य का जो भाग हम देख पाते हैं, जिसकी पूजा करते हैं भगवान की, कि मतलब सुबह जल चढ़ाते हैं, तो उसको क्या कहते हैं, प्रकाश मंडल कहते हैं, ठीक है। अब देखते हैं सूर्य अवस्थित सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। सौरमंडल के केंद्र में इसी की परिक्रमा सब करते हैं, ठीक है। जो मतलब ये देखिए सूर्य कहाँ पर है, ये केंद्र में है और इसी की सब परिक्रमा, चाहे जुपिटर बड़ा हो चाहे छोटा हो अर्थ, ये, ये क्या कहते हैं मरकरी, वीनस, मार्स, ये सब इसी की परिक्रमा ऐसे किनारे किनारे कर रहे हैं, ठीक है। तो ये है आपका, देखिए ये हो गया। अब देखते हैं यहाँ पर अब ये सूर्य की तो सब अवस्थी सौरमंडल के केंद्र में है, ये याद रखेंगे। दूसरा याद करेंगे कोरोना क्या है, तो ये क्या है, केवल सूर्य ग्रहण के समय बिना किसी यंत्र या सामान्य आंख से दिखाई देने वाले सूर्य के वायुमंडल का बाहरी भाग। तो कोरोना हमेशा क्या होता है, वो कोरोना वायरस वाला मत समझिएगा, ये जो सूर्य होता है उसका बाहरी जो हिस्सा होता है उसी को कोरोना कहते हैं। क्या कहते हैं, उसी को कोरोना कहते हैं। अब देखिए नाभिकीय संलयन, सूर्य की समस्त ऊर्जा का स्रोत क्या होता है, फ्यूजन होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन। जो हाइड्रोजन बम होता है वो न्यूक्लियर फ्यूजन पर काम करता है, और जो न्यूक्लियर बम होता है, हाइड्रोजन बम होता है एक, ये न्यूक्लियर बम, तो वो फिजन पर काम करता है। ठीक है, तो याद रखेंगे जो परमाणु बम होता है फिजन पर और हाइड्रोजन पर फ्यूजन पर काम करता है। तो ये न्यूक्लियर, हमारा सूर्य भी न्यूक्लियर फ्यूजन पर कार्य करता है। आकार पृथ्वी के औसत व्यास से 109 गुना, हमसे 109 गुना, पृथ्वी से 109 गुना बड़ा है। सतह का तापमान 55,000 डिग्री सेल्सियस नासा के अनुसार। अब देखते हैं यहाँ पर सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण का होता है न्यू अमावस्या के दिन, अमावस्या के दिन न्यू मून। तो ऐसे कैसे याद करेंगे कि जब सूर्य ग्रहण होता है तो अमावस्या के ही दिन होता है, ये ऐसे याद करेंगे। देखिए एक आप हिंदी में क्या पढ़े होंगे, आ सूर्य पश्या, ठीक है, आ सूर्य पश्या उसमें क्या होता है हिंदी में, जो स्त्री सूर्य ना देख सके, तो जो स्त्री सूर्य ना देख सके तो वहाँ पे आ आ रहा है ना, आ सूर्य पश्या। तो कभी भी अगर पूछे अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण होता है कि चंद्र ग्रहण, तो अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण होता है, जिसको हिंदी में न्यू मून कहते हैं, अमावस्या को न्यू मून। तो अगर आप हिंदी में पढ़ रहे हैं तो आपको याद रखना पड़ेगा आ सूर्य पश्या, ठीक है। तो इसमें सूर्य ग्रहण होता है। इसमें होता क्या है सूर्य ग्रहण में, ये देखिए सोलर इक्लिप्स में क्या होता है, ये जो मून है ये अर्थ और सन के बीच में आ जाता है। तो सूर्य ग्रहण कैसे हुआ अब देखते हैं। आप, आप कहेंगे कैसे कि यहाँ सूर्य ग्रहण हो रहा है। मान लीजिए आप ये खड़े हैं, ठीक है, अब आप सूर्य को देखना चाहते हैं, लेकिन बीच में कौन आ रहा है, ये आ रहा है मून। अब आप सोचेंगे हम यहाँ खड़े हुए, इतना बड़े आप नहीं हैं, आप यहाँ पे इतनी बिंदी अगर मैं रख दूंगा तब भी नहीं दिखेंगे कि आप कहाँ पर हैं, ठीक है। तो ये एकदम छोटा सा, तो वो क्या है, चंद्रमा हमको ढक ले रहा है, ठीक है। तो चंद्रमा सूर्य का थोड़ा सा हल्का सा अगर भाग हमको दिखता है, पूरा नहीं दिखता है या पूरा सूर्य दिखता ही नहीं है, तो वो क्या कहेगा, सूर्य ग्रहण वहाँ पर हो जाता है, ठीक है।
वहाँ क्या होता है, सूर्य ग्रहण। तो मतलब अगर हम नहीं सूर्य को देख पा रहे हैं, इसका मतलब सूर्य पर ग्रहण लगा है, इसलिए हमें नहीं दिखाई दे रहा है। तो सूर्य पर ग्रहण कब लगेगा? जब बीच में चंद्रमा आ जाएगा और आप पृथ्वी पर खड़े होकर देख रहे हैं, तभी तो सूर्य पर ग्रहण लगेगा। तो हमेशा याद रखेंगे सूर्य ग्रहण कब होता है, जब बीच में चंद्रमा आ जाता है और हम सूर्य को देखने की कोशिश करते हैं बट नहीं दिखाई देता, तभी सूर्य ग्रहण लगता है। चंद्र ग्रहण अभी उसको आगे हम बताएंगे, ठीक है, नहीं तो दोनों अभी कंफ्यूज कर देंगे आप। जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के मध्य में आ जाए तो जिससे सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाता है, तभी होता है सूर्य ग्रहण, ठीक है। अब देखिए diamond ring total solar eclipse के बीच देखा जा सकता है। जो टोटल सोलर इक्लिप्स होता है उसी के बीच देखा जा सकता है। अब देखते हैं यहाँ पर, अब मैं आप सोचेंगे इस फिगर को आपने क्यों लिया है। देखिए इस फिगर के सहारे आप क्या समझेंगे समझेंगे रोटेशन और रिवोल्यूशन। अब देखिए ये नंदी बाबा हैं, नंदी बाबा अगर ये सीध अपने ये जो इनका पथ बना है इस पे चल रहे हैं, ठीक है। ये जो ये आपका थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का पथ नहीं बना है, ये दिख रहा है जहाँ मैं पेन घुमा रहा हूँ, ये अगर इस पे चल रहे हैं तो पृथ्वी भी, मान लीजिए यहाँ पृथ्वी है, पृथ्वी जब ऐसे ऐसे घूमती है तो वो क्या कहलाता है, वो क्या कहलाता है, रिवोल्यूशन कहलाता है। अगर हिंदी में आप कहेंगे परिक्रमण कहलाता है। तो नंदी ये भगवान ये अगर इधर से ये इधर इधर चल रहे हैं, ये पहले कोल्हू वाला जो आप यूज करते थे इसमें सरसों डाल देते थे और यहाँ से ये नंदी चल लेते हैं और फिर आपका ये गिरता है, ठीक है। तो क्या हुआ इसमें हमका ये जो नंदी चल रहे हैं किनारे किनारे, ये आपका रिवोल्यूशन हो गया। पृथ्वी जब ऐसे चलती है तो इसमें क्या होता है, मौसम चेंज होता है, ठीक है। तो ये देखिए बड़ा है तो मौसम भी ऐसा थोड़ी होता, आज ठंडी का सीज़न चल रहा, कल गर्मी का सीज़न चलेगा, तीन चार महीने बाद ही आता आपके यहाँ। तो क्या होता है इसमें बड़ा टाइम लगता है, तो ये बड़ा एरिया है कवर कर रहा है, तो इसके यहाँ पर रिवोल्यूशन होगा, ठीक है। रिवोल्यूशन तो अभी हिस्ट्री में आपको कहेंगे ये बहुत बड़ा रिवोल्यूशन हुआ है, ठीक है। तो ऐसे याद कर लीजिए, जब रिवोल्यूशन होता है तो मौसम चेंज होता है, बहुत बार पूछा गया है जब रिवोल्यूशन होता है तो मौसम चेंज होता है कि नहीं, तब मौसम चेंज होता है। जब नंदी यहाँ से यहाँ घूमेंगे किनारे किनारे तब मौसम चेंज होगा, ठीक है। अब देखिए रोटेशन कौन सा होगा। अब ये जो आपका ब्लैक ब्लैक दिख रहा है ये डंडे की तरह, ये जब उसी एक्सिस पर घूमेगा, मतलब हम पृथ्वी जब उसी अपने ही एक्सिस पर घूमेगी, इस फिगर को हम इसीलिए दिखाए हैं कि थोड़ा सा आपको इस फिगर से समझ में आए। जब इस ये आपका ये डंडा जो दिख रहा है ये खुद ही अपने एक्सिस पर घूमेगा तो वहाँ पर परिभ्रमण होता है, जिसको रोटेशन कहते हैं, रोटेशन ऑफ अर्थ। इसी के कारण दिन और रात, दिन रात होता ही। अभी देखिए दिन होगा फिर छोट रात ही हो गई, फिर दिन होगा फिर रात होगा, तो ये छोटा होगा तो ये छोटे ही एरिया में है, ठीक है। तो ऐसे याद करेंगे, जब रोटेशन होगा तो क्या होगा, दिन रात होगा, और जब रिवोल्यूशन होगा तो रिवोल्यूशन मतलब बहुत बड़ी चीज़ है, रिवोल्यूशन हो रहा है, कहते नहीं ये बहुत बड़ी रिवोल्यूशन है। कोई बिल पास होता है तो आप कहते हैं बहुत बड़ी रिवोल्यूशन है, तो वहाँ पर मौसम चेंज, मौसम बहुत बड़ा चेंज होता है ना, तीन चार महीने बाद ही कोई मौसम जाता है तो फिर आता है, ठीक है। तो ऐसे याद कर लेंगे ताकि आपको ना भूले, नहीं तो वहाँ पर ये कन्फ्यूज मौसम देता है, मौसम किस के कारण चेंज होता है, वहाँ पर कई लोग रोटेशन लगा के चले जाते हैं। अब देखिए, अगर मैं आपसे पूछूं इसको याद करेंगे थोड़ा, पर हिंदी वाला कैसे परिक्रमण कर रहा है। मान लीजिए एक एक मंदिर बनी है, ठीक है, आपने यहाँ मंदिर पर दर्शन किया सामने भगवान का, और मंदिर के किनारे किनारे आप क्या करते हैं, घूमते हैं, ठीक है। तो जब मंदिर के किनारे किनारे घूमते हैं तो वो जो मंदिर के किनारे किनारे घूमते हैं वही रिवोल्यूशन होता है, रोड परिक्रमण होता है, ठीक है। और जब मंदिर के सामने खड़े होकर आप अपने ही जहाँ पर खड़े हैं उसी पे चारों तरफ घूम जाते हैं तो वो क्या होता है, रोटेशन होता है, वो रिवोल्यूशन नहीं होता, वो रोटेशन होता है, ठीक है, जिसके कारण दिन रात होता है। ये दोनों कॉन्सेप्ट आप समझिएगा, फिर आपका कई क्वेश्चन सही हो जाएंगे। मंदिर जब जाइएगा तो दो ही काम करिएगा, वहाँ पर जब मंदिर पूजा करिए तो दो क्वेश्चन याद कर लीजिए। मंदिर के किनारे किनारे घूमेंगे तो रिवोल्यूशन होगा जिसमें मौसम चेंज होगा। अगर मंदिर में भगवान की पूजा करते समय आप ऐसे घूम गए अपने ही एक्सिस पर एक पीछे से आगे तक, तो वो क्या होगा, रोटेशन होगा, ठीक है, परिभ्रमण होगा, ठीक है। तो एक याद कर लीजिए दोनों। यहाँ पर इंग्लिश वाला याद कर लीजिए, ज़्यादा सिंपल पड़ेगा क्योंकि इंग्लिश तो पेपर रहेगा ही आपका। अब ये ब्लैक होल है, तो ब्लैक होल क्या होता है, ब्लैक होल बहुत उच्च घनत्व होता है इसमें। ब्लैक होल एक सिमट गया तारा होता है, ठीक है। सर्वप्रथम जानकारी एस चंद्रशेखर ने दिया था। ब्रिटल एनिमेलिया जगत, और ये क्या होता है, कई चीज़ दिए गए थे तो ये ब्रिटल पूछा था क्या है, एनिमेलिया जगत या इकाइनोडर्मेटा संघ के वर्ग से है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखते हैं यहाँ पर बुध की बात करते हैं। बुध सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है तथा सूर्य के सबसे निकटतम भी ग्रह है। किसकी बात कर रहे हैं, बुध की बात कर रहे हैं। यह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है और यह सूर्य के निकटतम भी ग्रह होता है। कौन सी, किसकी बात करते हैं, बुध की बात करते हैं। अब देखिए, बुध ग्रह के सर्वाधिक निकट से गुजरने वाला कृत्रिम उपग्रह कौन सा है, मेरिनर, मेरिनर टेन था, ठीक है, ये याद रखेंगे। मध्यम तापमान, औसत तापमान एक सौ सड़सठ डिग्री, देखिए कितना हाई टेम्परेचर होता है, एक सौ सड़सठ डिग्री, मतलब रहना असंभव है।
अब देखिए प्राकृतिक उपग्रह होते हैं तो इसके प्राकृतिक उपग्रह नहीं होते हैं, दोनों के, बुध के शुक्र के। आप कैसे याद करेंगे कि बुध और शुक्र के प्राकृतिक उपग्रह नहीं होते हैं? क्योंकि ऐसे याद कर लीजिए, क्योंकि रहना तो यहीं ही इनको ही प्रॉब्लम है इतनी गर्मी में, तो ये इनके पास जो उपग्रह हैं वो ये तो आप सह ले रहे हैं, ठीक है, लेकिन इनके पास जो उपग्रह हैं वो तब टेम्परेचर को नहीं सह पा रहे हैं, इसलिए इनके पास है नहीं, ठीक है। तो बुध और शुक्र दोनों ही टेम्परेचर सूर्य का नहीं सह पा रहे हैं क्योंकि ये पास ही हैं सूर्य के, इसीलिए इनके पास कोई उपग्रह नहीं है। ऐसे याद कर लीजिए, ऐसा कोई वो नहीं है, मैं याद करने के लिए बता रहा हूँ, ऐसे याद कर सकते हैं। दैनिक तापांतर सबसे अधिक होता है यहाँ पर, मतलब सुबह तापमान माइनस पचास डिग्री, शाम को एक सौ सड़सठ डिग्री ऐसे हो जाता है। सूर्य का चक्कर लगाने में अट्ठासी दिन लगते हैं, कम अट्ठासी दिन का समय लगता है। व्यास चार आठ सात नौ किलोमीटर होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बुध है, यहाँ पर सन है, इनका इनके बीच की दूरी सत्तावन दशमलव नौ मिलियन किलोमीटर। किलोमीटर मत समझिएगा, किलोमीटर समझेंगे तो, तो बुध तो गायब ही हो जाएगा। मिलियन किलोमीटर, ठीक है, तो ये कम डिस्टेंस नहीं होती, ठीक है। अब देखिए शुक्र ग्रह की बात करें, पृथ्वी के सबसे नज़दीक का ग्रह ये माना जाता है, कौन? शुक्र ग्रह। अगर देखिए ये पृथ्वी है, इधर मंगल है, ये मंगल है और इधर कौन सा है? शुक्र है। अब मैं पूछूं कि पृथ्वी के सबसे नज़दीक कौन है, शुक्र है कि मंगल है? तो शुक्र है। कैसे याद करेंगे? जुड़वा वाहन तो इसी को कहा जाता है, तो जुड़वा वाहन ज़्यादा पास होगी कि मंगल? मंगल को कुछ और समझ लीजिए, ठीक है, तो जुड़वा वाहन ही सबसे ज़्यादा पास होगी, ठीक है। तो ये पृथ्वी के सबसे नज़दीक का ग्रह, अपना कोई उपग्रह इसके पास भी नहीं है। तो अगर दोनों याद करिए, क्योंकि दोनों पास इतनी गर्मी है कि उपग्रह वहाँ सर्वाइव ही नहीं कर सकता, ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए वर्तमान में सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह, ठीक है, ये है, है तो आपका आगे बुध है, लेकिन वो उतना नहीं गर्म है, सबसे ज़्यादा गर्म ये है, ठीक है, चार सौ चौंसठ डिग्री सेल्सियस गर्म है, ठीक है, मतलब इसका तप टेम्परेचर है। सूर्य से दूरी लगभग एक सौ आठ दशमलव दो मिलियन किलोमीटर है। सूर्य किसके दूसरा निकटतम ग्रह है। मैगलन अंतरिक्ष यान, इस पर जीवन अत्यधिक असंभव है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा उच्च स्तर है। यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड की इतनी उच्च मात्रा है तभी इसका तापमान बुध से भी ज़्यादा हो गया है, ठीक है, क्योंकि बुध से दूर है तब भी इसका तापमान बुध से ज़्यादा ही है। भोर का तारा किसको कहते हैं? शुक्र को कहते हैं। अन्य नाम पृथ्वी की जुड़वा वाहन शुक्र ग्रह को, सौर मंडल का सर्वाधिक चमकीला ग्रह शुक्र ग्रह को कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर पृथ्वी की बात करते हैं।
ठीक है, अपनी पृथ्वी की बात करते हैं। भू भूपर्पटी पर बहुतायत में पाया जाने वाला रासायनिक तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन है। ठीक है, भूपर्पटी पर बहुतायत में पाया जाने वाला रासायनिक तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन है। अवस्थित क्या होती है? शुक्र और मंगल ग्रह के बीच इसकी अवस्थिति होती है। ठीक है, किसकी? ये पृथ्वी की अवस्थिति कहाँ होती है? शुक्र और मंगल ग्रह के बीच इसकी अवस्थिति होती है। ग्रीष्म आयांतांत 21 से 22 जून सूर्य का कर्क रेखा पर लंबवत चमकना। ठीक है, तो ग्रीष्म आयतांत कब होता है? समर सोलिस्टिक जिसको बोलते हैं। तो ये समर सोलिस्टिक कब होता है? जब आपका ये 21 और 22 जून होता है, जिस दिन आपको योगा डे मनाया जाता है, उसी दिन आपका सूर्य क्या होता है, इसी पर चमकता है, इसीलिए ज़्यादा बड़ा दिन होता है। सोलर विंटर सोलिस्टिक कब होता है? 22 से 23 दिसंबर सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकता है। ठीक है, तो एक बार सूर्य यहाँ पर चमकता है, एक बार सूर्य नीचे चमकता है। और देखिए सूर्य से दूरी तीसरा ग्रह है क्रमानुसार, आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। अब देखिए आकार में ही वे बार बार पूछा था कि हम अगर पूछें कि आकार में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो ये जुपिटर है, बृहस्पति है, फिर सैटर्न है, फिर यूरेनस है, नेपच्यून है, फिर आपका पृथ्वी आ जाएगा। मतलब जो इधर वाले जब ग्रह हैं, जोबियन ग्रह हैं, उनको काउंट कर लीजिएगा। इसके बाद जब इस साइड में आइएगा पृथ्वी वाले पार्थिव ग्रह में सबसे पहले पृथ्वी ही आएगा। ठीक है, इसके बाद उसकी जुड़वा बहन आएगी, फिर मार्स आएगा। मार्स क्यों ले लीजिएगा? क्योंकि उस पर ये रहने के लिए सही है। ठीक है, इसके बाद मरकरी तो है ही है। ठीक है, प्लूटो हटा ही दीजिए। तो अगर मैं पूछूं कि सबसे बड़ा पांचवा ग्रह है ये, छठवां सबसे बड़ा, तो आप शुक्र बताइए, क्योंकि पृथ्वी पांचवा है तो वो छठवां हो जाएगी। फिर शुक्र के बाद कौन बताइएगा? मंगल बताइएगा। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर सूर्य का प्रकाश आने में आठ मिनट उन्नीस सेकंड का लगभग समय लगता है। चार सौ। पृथ्वी सौरमंडल का एकमात्र ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन है। पृथ्वी पर जीवन इस पर पाए जाने वाली पारिस्थितिकी के कारण है। ठीक है, इसी पारिस्थितिकी के कारण ही पृथ्वी को ग्रीन प्लेनेट की संज्ञा दी गई है। पृथ्वी सूर्य का चक्कर 30 किलोमीटर प्रति सेकंड की वेग से लगाता है। पृथ्वी सूर्य का चक्कर कब लगाता है? 30 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से लगाता है। पृथ्वी की भूमध्यरेखीय परिधि लगभग चार चालीस हजार, ठीक है, नब्बे दशमलव दो आठ किलोमीटर है। अब देखिए मंगल ग्रह, भविष्य में जीवन की प्रबल संभावना है। ठीक है, मंगल ग्रह पर क्या है? भविष्य में जीवन की प्रबल संभावना है।
इसको रेड प्लेनेट भी कहा जाता है मंगल ग्रह को। देखिए रेड प्लेनेट है, रेड की तरह है। हर चीज़ मैं बना देता हूँ ताकि आपको याद करने में आसानी हो। मंगल ग्रह का व्यास पृथ्वी की तुलना में कम है, ठीक है। सूर्य से दूरी से चौथे स्थान पे है अगर सूर्य की दूरी की बात करें। औसत मध्य तापमान पैंसठ डिग्री माइनस पैंसठ डिग्री है। माध्य तापमान, ज्वालामुखी पर्वत निक्स ओलंपिया सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। ये किस मतलब ग्रह का ज्वालामुखी पर्वत है निक्स ओलंपिया, ठीक है। तो निक्स ओलंपिया ज्वालामुखी पर्वत। या दो उपग्रह कौन से, फोबोस और डीमोस, ठीक है। यह सौरमंडल का के छोटे उपग्रहों में से एक है, ठीक है। फोबोस और डोमोस ये क्या है, सौरमंडल के छोटे उपग्रहों में से एक है। अब देखिए भारत का प्रथम मंगल अभियान मार्स आर्बिटर मिशन है, ठीक है। तो भारत का प्रथम मंगल अभियान कौन सा है, मार्स आर्बिटर मिशन मंगलयान शुरू कब किया गया था, पाँच नवंबर 2013 को आया था इस बार शायद क्वेश्चन, या किसी बार आया था ये क्वेश्चन कि मंगलयान मिशन कब, पाँच नवंबर 2013 को। स्थान सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा। अब देखिए बृहस्पति के बारे में देखते हैं। सबसे भारी ग्रह है बृहस्पति। बृहस्पति ग्रह के चंद्रमाओं की खोज गैलीलियो, ठीक है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी की है, ठीक है। ये तो गैलीलियो ने की थी। इसके अगर यूरोपियन स्पेस एजेंसी का वो देखा जाए तो टेलीस्कोप इस गैलीलियो का नाम रखा गया है, ठीक है। वलयों की खोज वलय सिलिकेटों से बना है। वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में वायजर वन स्पेस प्रोब द्वारा विशेषता तारा एवं ग्रह दोनों के गुण का प्रदर्शन करता है। सौरमंडल का सर्वाधिक तीव्र गति से अपने अक्ष पर घूर्णन करने वाला, अक्ष मतलब क्या, जो आप मैं अभी तेल वाला नहीं दिखाया था, तो जो डंडा लगा था वो जो घूमता है, ठीक है। तो जैसे पृथ्वी जब घूमती है अपने अक्ष पर, जब आप पूजा करने जाते हैं तो अपने अक्ष पर जो घूमते हैं सबसे ज़्यादा यही घूमता तेज, ठीक है। अब तक खोजे गए कुल उपग्रह कौन से, पंचानवे इसके उपग्रह हैं। अन्य नाम लघु सौर तंत्र इसको बोला जाता है, ठीक है। लगभग ग्यारह दशमलव आठ छः वर्ष पृथ्वी वर्ष परिक्रमा करने में लगा देता है। कितना, ग्यारह दशमलव आठ छः। देखिए हमेशा ये याद रखेंगे, ये सूर्य है, जितना दूर ग्रह रहेगा, मान लीजिए यहाँ बुध है, यहाँ शुक्र है, यहाँ पृथ्वी है, यहाँ मंगल है, ठीक है, तो जितना दूर रहेगा वो उतना समय ये सूर्य का परिक्रमा करने में लगाएगा, ठीक है। जितना नज़दीक रहेगा उतना कम परिक्रमा करने में लगाएगा। तो दूर जितना रहेगा उतना, कोई हाथ में रस्सी बांधिए, जितना वो हाथ में जो रस्सी और वो एक टुकड़ टुकड़ा ले लीजिए गिट्टी का, तो उस पर बांधिए, जब दूर रहेगा तो ज़्यादा समय लगेगा, जिससे जैसे जैसे पास आता जाएगा वो जल्दी जल्दी घूमता रहेगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। वायुमंडलीय गैसें मुख्यतः हाइड्रोजन और हीलियम, अल्प मात्रा में मीथेन अमोनिया भी है। तो हाइड्रोजन और हीलियम यहाँ पाए जाते हैं, कहाँ पर, बृहस्पति में पूछा गया सवाल। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह तो पता ही होगा। शनि देखते हैं, सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है आकार में।
अन्य नाम क्या है? गैसों का गोला, गैलेक्सी समान ग्रह, ठीक है। ये गैलेक्सी समान, ये देखिए गैलेक्सी समान नहीं दिख रहा, जो वॉलपेपर आप लगाते हैं उसी टाइप दिखता है ये। लगभग उनतीस दशमलव चार पृथ्वी वर्ष सूर्य का चक्कर, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में लगा समय। तब देखिए यहाँ पर बढ़ गया ना, उनतीस दशमलव चार है और यहाँ पर कितना था, ये बड़ा था ग्यारह दशमलव छः आठ छः, तब भी इसका कम है और इसका ज़्यादा, क्योंकि ये बृहस्पति से और आगे है तो और ज़्यादा समय लेगा, ठीक है। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में लगा समय। कुल ग्रह उपग्रह एक सौ छियालीस, सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है इसका, ठीक है। आगे देखते हैं ये क्या कर रहा है यहाँ पर। वायुमंडलीय गैसें हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन और अमोनिया, ये वायुमंडलीय गैसें हैं शनि में, ठीक है। कौन कौन सी? हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन, अमोनिया। जैसे मतलब आपका वो बृहस्पति में है वैसे शनि में भी है, ठीक है। अब देखिए चंद्रमा के बारे में देखते हैं, क्योंकि चंद्रमा भी इम्पोर्टेंट है, जैसे हमारी पृथ्वी इम्पोर्टेंट है। पृथ्वी पर से चंद्रमा के पृष्ठ का केवल एक फलक ही दिखाई पड़ता है, ठीक है। मतलब एक ही बार चीज़ें हम देख सकते हैं एक बार में, ठीक है। अपने अक्ष पर चंद्रमा के घूर्णन काल उसके पृथ्वी के चारों ओर घूमने के काल के बराबर हो, लगभग होता है, लगभग बराबर होता है, थोड़ा बहुत अंतर होता है। इसका मतलब कहने का क्या है, जो पृथ्वी चारों ओर के सूर्य के चक्कर लगाती है, ठीक है, चंद्रमा अपने अक्ष पर चंद्रमा के घूर्णन का काल पृथ्वी के चारों ओर घूमने के काल के बराबर होता है। जो पृथ्वी चारों ओर चक्कर लगाती है तो चंद्रमा जो अपने मतलब अपने एक्सिस पर घूमता है, जितना ये अपने पूरा 360 पूरा करता है पृथ्वी, उतना ये चंद्रमा उतने समय में अपने पूरे एक एक्सिस पर घूम जाता है, ठीक है। एक्सिस पर घूमने का मतलब जो लट्टू वाला घुमाई होता है वो एक्सिस कहलाता है। जो लट्टू वाला घुमाई होता है उसी में दिन रात परिवर्तन होता है, ठीक है। और जो किनारे किनारे घूमा जाता पूरा एकदम रो ले, ली, मतलब ऐसे पूरा एक तीन सौ साठ घूमा जाता है, वो क्या होता है, उसमें मौसम परिवर्तन होता है। आगे बता चुका हूँ। पूर्ण चंद्र ग्रहण का पृथ्वी द्वारा चंद्रमा पर पूर्ण छाया करना, ठीक है, पूर्ण चंद्र ग्रहण होता है। सुपर मून क्या होता है? चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट पिरेजी एवं पूर्ण चंद्रमा फुल मून की स्थिति है, ठीक है। तो मतलब जब फुल सुपर मून क्या होगा, सुपर मतलब बहुत बड़ा, ठीक है, सुपर मतलब क्या होता है, बहुत बड़ा। तो जब पिरेजी होगा, पिरेजी मतलब पास, एक अपोजी होता है, एक पिरेजी होता है। पिरेजी मतलब सबसे निकट जब होता है तो वो पूर्ण चंद्रमा होता है, पूर्ण जिसको पूर्णिमा कहते हैं उसको फुल मून कहते हैं, ठीक है। एक न्यू मून होता है, न्यू मून अमावस्या का कहते हैं, फुल मून पूर्णिमा को कहते हैं। पेरेजी में सबसे निकट होता है, ठीक है, उसको सुपर मून कहते हैं। चंद्र ग्रहण मतलब फुल मून, पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण होता है, ठीक है, फुल मून पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण होता है।
सूर्य और चंद्रमा के बीच मध्य पृथ्वी का आ जाना। अब देखिए यही मैं वहाँ कहा था, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मून है, यहाँ पर क्या है, सन है। अब इसी के बीच में क्या आ जाता है, तो यहीं इसी के बीच में आ जाता है आपका अर्थ, ठीक है। जब अर्थ आ जाता है तो क्या होता है, चंद्र ग्रहण लग जाता है। क्या, चंद्र ग्रहण। अब इसको कैसे याद करेंगे, ग्रहण का मतलब क्या, पृथ्वी पर पूरी ही सन की रोशनी जा रही है, इस पर पूरा अंधेरा है, तो अंधेरा मतलब क्या, ग्रह आ गया है, ठीक है। तो चंद्र ग्रह कब लगेगा, चंद्र पर ग्रह कब आएगा, जब उस पर रोशनी पहुंचेगी नहीं। कब नहीं पहुंचेगी, जब हम सब आ जाएंगे। एक बार सूर्य ग्रहण में हमारे सामने आ गई थी, हम सूर्य को नहीं देख पा रहे थे, चंद्रमा आ गया था, तो हम सब भी सोचे अब हम बदला लेंगे, तो हम क्या किए, हम इनके सामने आ गए, तो वहाँ पर इनका लग गया चंद्र ग्रहण। तो ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है। तो इनका क्या हो गया, चंद्र ग्रहण आ गया। सूर्य एवं चंद्रमा के मध्य पृथ्वी का आ जाना, जिससे सूर्य पर प्रकाश चंद्रमा पर नहीं पहुंचता। जो सूर्य का प्रकाश है कहाँ पड़ रहा है, अब देखिए सूर्य का प्रकाश सब पूरा पृथ्वी पर ही पड़ रहा है, चंद्रमा पर नहीं पड़ रहा है। जब चंद्रमा पर प्रकाश नहीं पड़ेगा तो ग्रहण लग जाएगा, ठीक है। तो वो सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पर नहीं पड़ता, उसे चंद्र ग्रहण करते हैं। अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा। परिक्रमण पथ क्या होता है, दीर्घवृत्ताकार होता है। सौरमंडल का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह उपग्रह है, ठीक है, कौन सा, यही चंद्रमा। इससे पहले चार बड़े उपग्रह हैं, ग्रह नहीं उपग्रह की बात कर रहे हैं। अब चंद्रमा पृथ्वी एक ही समान है, तो हम पूछें कि सौरमंडल का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो सौरमंडल का सबसे पांचवा बड़ा ग्रह कौन सा है, पृथ्वी। अब मैं पूछूं सौरमंडल का सबसे पांचवा बड़ा उपग्रह कौन सा है, तो चंद्रमा। तो ऐसे दोनों ही एक ही साथ याद कर लीजिए। सी ऑफ ट्रांक्विलिटी चंद्रमा पर काले धब्बे को कहा जाता है, ठीक है। सी ऑफ ट्रांक्विलिटी किसको कहा जाता है, चंद्रमा पर काले धब्बे को सी ऑफ ट्रांक्विलिटी कहा जाता है। अब देखते हैं यहाँ पर इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं। बृहस्पति के वलयों को नाम दिया गया है, तो बृहस्पति के वलयों को क्या नाम दिया गया है, जोवियन वलय दिया गया है नाम, ठीक है। अब देखिए चंद्रमा का लाल रंग दिखाई देना कहलाता है ब्लड मून कहलाता है। जब चंद्रमा का लाल रंग दिखाई देता है तो उसको क्या कहते हैं, ब्लड मून कहते हैं। जब चंद्रमा पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर हो तो उस स्थिति को अपोजी कहते हैं, ठीक है। जब अपोजी क्या होता है, जब अधिकतम दूरी पर होता है। जब पृथ्वी चंद्रमा पृथ्वी से निकटतम दूरी पर सबसे ज़्यादा, तो उसको पेरेजी उपभू, पी मान पी माने पास, ए माने दूर, ठीक है। तो पी माने अप पेरेजी, तो उसको क्या कहते हैं, जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट होता है उसको पेरेजी कहते हैं।
वह स्थिति जब चंद्रमा ज्वार उत्पादक बल सर्वाधिक होता है उपभू पेरेजी में। तो क्या होता है, कह इसमें कह रहे हैं कि ज्वार उत्पन्न करने वाला बल किस स्थिति में होगा, अपोजी में, पेरेजी में। तो हमेशा ज्वार उत्पन्न उत्पन्न करने वाला बल पेरेजी में होगा, क्योंकि पृथ्वी और चंद्रमा जब पास आएंगे गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा रहेगा, इससे जो पानी होंगे समुद्र में जल होंगे वो ज़्यादा ऊपर उठेंगी, ठीक है। वह स्थिति जब चंद्रमा का ज्वार उत्पादक न्यूनतम होता है अपभू, मतलब ये अपोजी होगा, ठीक है। तो जब ज़्यादा उच्च ज्वार होगा उसमें पेरेजी होगा, निम्न ज्वार होगा तो अपोजी होगा। अब देखिए दीर्घ ज्वार ये क्या होता है, अब इसका कॉन्सेप्ट एक बार समझ जाइए। देखिए ज्वार आने के दो तीन कारण मेन होते हैं। पहले क्या कारण होता है, सन एक याद रखिएगा। दूसरा कारण क्या होता है ज्वार आने का, तो दूसरा कारण ज्वार आने का होता है पृथ्वी जो मतलब अपने एक्सिस पर रोटेट रोटेट करती है, वो याद रखेंगे। तो रोटे मतलब जब पृथ्वी अपने एक्सिस पर क्या करती है, एक रोटेट रोटेट करती है, एक रोटेट रिवोल्यूशन भी करती है, तो ये भी याद रखेंगे। क्योंकि जब कोई वस्तु, कोई चीज़ें, मान लीजिए कोई चीज़ है, ठीक है, ये अपने एक्सिस पर ऐसे रोटेट कर रही है, ऐसे ऐसे पूरा, ऐसे ऐसे पूरा रोटेट कर रही है, ठीक है। तो इसका जो बाहरी वाला हिस्सा है ये बाहर भागने की कोशिश करता है, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं, उसको अभिकेंद्रीय बल कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। तो कोई चीज़ जब अपने एक्सिस पर घूमती है तो उसके जो पार्ट्स होते हैं वो बाहर की तरफ, मतलब आप बाहर की तरफ जाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो वही होता है, ठीक है। जो आप मौत का कुआं देखे होंगे वो पूरा जब घूमता है तो बाहर की तरफ, वो अंदर नहीं गिरता, ठीक है, इसी कारण नहीं गिरता। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अभिकेंद्रीय बल भी होता है इसमें, ठीक है। और क्या होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बाद इसमें और कौन सा होता है, एक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है चंद्रमा का आकर्षण। ज्वार भाटा में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट किसी चीज़ का होता है, चंद्रमा का आकर्षण होता है। तब यह यहाँ पर देखते हैं कैसे होता है। जब मान लीजिए ये अर्थ है, अर्थ के जब क्या होता है, फुल मून होता है, ठीक है। जब एकदम सीधे में आ जाते हैं, सन भी आ गया और मून भी आ गया, जब एकदम सीधे में आ जाते हैं, मान लीजिए ये है पृथ्वी, इधर और इधर चंद्रमा है, इधर सूर्य है, जब एकदम सीधे में आ जाते हैं तो जो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल है वो ज़्यादा काम करता है कंपेयर टू सूर्य के गुरु, क्योंकि सूर्य का गुरुत्वाकर्षण चंद्रमा से बहुत ज़्यादा है, लेकिन ज़्यादा तो है लेकिन वो बहुत दूर है, ठीक है। जैसे कभी एक कहानी आप सुने होंगे बीरबल की खिचड़ी, बीरबल की खिचड़ी, वो खिचड़ी से मतलब वो सोचते थे कि वो दिया जल रहा उसी से हम खिचड़ी पका लेंगे।
ठीक है, लेकिन वो दूर है, ठीक है। तो सूर्य का गुरुत्वाकर्षण है लेकिन वो बहुत दूर है, इसीलिए उसका वो क्या करता है, उसका प्रभाव कम है। चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण ज़्यादा है, क्यों क्यों ज़्यादा है? क्योंकि ये पृथ्वी के नज़दीक है, ठीक है, इसीलिए इसका चंद्रमा का प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो देखिए ये जब मान लीजिए ये चंद्रमा, तो ये चंद्रमा ये इस साइड एक ही बार में कहाँ कहाँ पर ज्वार आएंगे, एक ही बार में दो साइड ज्वार रहती हैं, एक साइड इधर भी ज्वार आएगा, एक साइड इधर भी ज्वार आएगा। कैसे? इधर मान लीजिए चंद्रमा है, तो चंद्रमा से इस साइड में देखेंगे तो ये ये पृथ्वी है हमारी, तो इस साइड में भी ज्वार कैसे आएगा, ये गुरुत्वाकर्षण बल के कारण आएगा। और इधर इस पीछे कैसे आएगा, ये अपकेंद्रीय बल के कारण आएगा, क्योंकि यहाँ भी होता है क्या, अपकेंद्रीय बल भी होता है इसमें जिम्मेदार, ठीक है, ज्वार भाटे में। तो ये जब पृथ्वी घूमती है तो ज्वार भाटे में अपकेंद्रीय बल भी जिम्मेदार होता है। तो ये इधर भी, तो एक बार में पृथ्वी पर कहाँ पे दो बार दोनों साइड, इधर भी उस साइड भी ज्वार आ सकते हैं। कितने अंतराल पे आते हैं? लगभग साढ़े छः घंटे के अंतराल पर ज्वार भाटा आते रहते हैं। साढ़े छः घंटे नहीं, छः घंटे कुछ मिनट के अंतराल पर, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। जब सूर्य और पृथ्वी और चंद्रमा एक सीधी रेखा में आते हैं, सिजगी, जिसको दूर दीर्घ ज्वार कहते हैं। देख रहे हैं, पृथ्वी है, चंद्र, सूर्य है, चंद्रमा, ठीक है। तो इन सब का क्या होता है, एक साथ लगता है, तो क्या होता है, वो दीर्घ ज्वार होता है, जो समानता ज्वार से पंद्रह से बीस परसेंट बड़ा होता है। अब देखिए ये तो आपके उससे रिलेटेड है। ऋग्वेद में दसवें मंडल में चंद्रमा की बात करें, पुरुष सूक्त में उल्लेख किया गया है। ज्योतिष में चंद्रमा जातक के मन की स्वामी होता है, ठीक है। चंद्रमा मनसो जात चचतो सूर्य अजापत सूक्त, ये इस चंद्रमा का श्लोक है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये है चंद्रमा, ये भी चंद्रमा है। ये पूर्णिमा के दिन की बात करें, सूर्य की तुलना में चंद्रमा की आकर्षण शक्ति का प्रभाव दोगुना होता है, ठीक है, इसीलिए ज्वार भाटा आता है। तो चंद्रमा से ज़्यादा ज्वार भाटा आता है, सूर्य से नहीं उतना आता, ठीक है। लघु ज्वार क्या होता है? जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा समकोण पर स्थित होते हैं तो उसे लघु ज्वार उत्पन्न होता है। यहीं पर ये देखिए समकोण पर, ठीक है, तो मतलब ये यहाँ पर सूर्य, यहाँ पर, ये यहाँ पर, ऐसे, ठीक है, तो ऐसे ऐसे समकोण हो गया। मान लीजिए यहाँ पर चंद्रमा हो गया, यहाँ पर सूर्य हो गया, यहाँ पर पृथ्वी हो गया, तो ठीक है, तो उतना इधर ये तरह खींचेगा, इधर इतना उतना खिंचाव नहीं होगा एक साइड का, इसीलिए वहाँ पर, यहाँ पर दोनों खिंचाव हो जाता था। मान लीजिए यहाँ सूर्य है, यहाँ चंद्रमा आ गया, ठीक है, तो इधर भी खिंचाव, इधर भी, मतलब गुरुत्वाकर्षण बल थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, ठीक है, तो इससे ज़्यादा ज्वार आता था। तो लघु ज्वार जब समकोण हो जाए तब लघु ज्वार आएगा, जब एक सीध रहे तब क्या होगा, दीर्घ ज्वार आएगा, इतना याद रखेंगे।
जो समानता ज्वार से 20 परसेंट छोटा होता है। अब देखते हैं नासा। नासा का चंद्र मिशन क्या है? अपोलो 11 है ये चंद्र, पहला मानवयुक्त अंतरिक्ष जो मिशन सतह पर उतरा। 20 जुलाई 1969 को यह उतरा। फ्लोरिडा के मेरिट द्वीप पर स्थित केन कमेडी कनेडी स्पेस सेंटर से 16 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को प्रक्षेपित किया गया था। ठीक है, भारत का चंद्रयान मिशन की अगर बात करें तो पहला चंद्रयान मिशन 22 अक्टूबर 2008 को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित सतीश धवन केंद्र से P S L V C second द्वारा चंद्रयान फर्स्ट प्रक्षेपित किया गया। लक्ष्य चंद्रमा पर पानी की मौजूदगी की जानकारी का पता लगाना था चंद्रयान फर्स्ट। सेकंड क्या है? 20 जुलाई 2019 को इसी केंद्र के द्वितीय लॉन्च पैड से G S L V M K third M one rocket द्वारा चंद्रयान मिशन टू का प्रक्षेपण किया गया था। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर इसमें क्या क्या था। ऑर्बिटर था, लैंडर था, रोवर था। रोवर को प्रज्ञान कहा गया था, लैंडर को विक्रम कहा गया था। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचकर अनुसंधान को संचालित करना था। ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था। ये देखिए, अब देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चंद्रयान थ्री मिशन, अभी उसके बारे में पढ़ेंगे। चंद्रमा के सिकुड़ने का मुख्य कारण इसके आंतरिक भाग में ताप की कमी होता है। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में की गई थी। नासा द्वारा लूनर रिकॉनेंस ऑर्बिटर नामक एक उपग्रह का प्रक्षेपण किया गया था 2009 में। अब देखिए चंद्रयान थ्री की बात करते हैं। विशेषता क्या है? चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करने वाला विश्व का पहला अंतरिक्ष यान यही है। तो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करने वाला विश्व का पहला अंतरिक्ष यान कौन सा है? ये यही है चंद्रयान थ्री, जो हमारा भारत लॉन्च किया। सॉफ्ट लैंडिंग, लैंडिंग तिथि क्या? तेईस अगस्त 2023 है लैंडिंग तिथि। प्रक्षेपण तिथि चौदह जुलाई 2023 है। ठीक है, प्रक्षेपण स्थल S D S C H S H A R है। प्रक्षेपण यान L V M three M four. ठीक है, धूमकेतु पुच्छल तारे कॉमेट क्या होते हैं? धूमकेतु या पुच्छल तारे आकाशीय धूल, बर्फ और हिमानी गैसों के पिंड होते हैं जो सूर्य से दूर ठंडे और अंधेरे क्षेत्रों में रहते हैं। सूर्य के चारों ओर लंबी किंतु अनियमित कक्षा में घूमते होते हैं। ठीक है, तो वो ये कॉमेट कहलाते हैं, धूमकेतु कहलाते हैं। अभी देखते हैं इनके बारे में। सुमेकर लेवी नाइन धूमकेतु 16 से 22 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे के मध्य बृहस्पति ग्रह से ये टकराया था। ठीक है, संरचना धूमकेतु की क्या होती है? आकाशीय धूल, बर्फ और हिमानी गैसों के पिंड होते हैं। ठीक है, विशेषता क्या होती है? धूमकेतु समानता दो पूंछ धूम कणों से युक्त आयोनाइज होता है। हेल बाब क्या होता है? एक पुच्छल तारा तेईस जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को बृहस्पति की कक्षा के बाहर चमका। ठीक है, अब देखिए सम इम्पोर्टेंट फैक्ट में अगर हम देखते हैं, चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक सुरक्षित उतरने वाला पहला अंतरिक्ष मिशन कौन था? लूना नाइन था, ठीक है। लूना नाइन मिशन का संबंध किसका है? तत्कालीन सोवियत संघ से है। चंद्रमा की कक्षा में पहुंचने वाला मानव युक्त मिशन क्या है? तो अभी हमने पढ़ा अपोलो अलेवन है, लेकिन मानव युक्त मिशन ये था, लेकिन लूना नाइन था जो पहली बार रसिया के द्वारा, जो अब रसिया है, पहले सोवियत संघ था, इसी के द्वारा पहली बार लूना मिशन भेजा गया था जो कि सफलतापूर्वक उतर गया था, ठीक है। वहाँ पर मानव नहीं था, लेकिन लूना मिशन सफलतापूर्वक उतर गया था। पूर्ण चंद्र ग्रहण उस समय होता है जब पृथ्वी चंद्रमा पर पूर्ण छाया डालती है। पूर्ण चंद्र ग्रहण की स्थिति में चंद्रमा का रंग दिखाई देता है, किस तरह का? लाल दिखाई देता है। एक सौर वर्ष में बारह चंद्रमाहों की का कुछ दिन होने के कारण घटित एक अतिरिक्त पूर्णिमा फुल मून की घटना को कहते हैं। ये सब आपके क्या है, फैक्ट ही है। एस्ट्रॉयड क्या होता है? एस्ट्रॉयड जो होता है वो मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में होता है, ठीक है। किसके किसके बीच में होता है, अगर मैं उसको दिखाऊं आपको, यहाँ फिगर है कि नहीं, नहीं यहाँ फिगर नहीं है, यहाँ पर मैं इसमें दिखाता हूँ, कहाँ गया ये, ठीक है। तो इसमें जो एस्ट्रॉयड बेल्ट आप देख रहे हैं, तो मैं इसको पहले इरेज करता हूँ। देखिए एक मिनट, हम्म, और देखिए यहाँ पे एस्ट्रॉयड बेल्ट आप देख रहे हैं, ये छोटे छोटे क्या दिख रहे हैं, एस्ट्रॉयड बेल्ट दिख रहे हैं। ये देखिए छोटे छोटे। अब ये एस्ट्रॉयड बेल्ट हैं कहाँ पर, ये एस्ट्रॉयड बेल्ट कहाँ पर, ये देखिए बृहस्पति जुपिटर है, और ये यहाँ पर कौन सा है, ये मार्स, ये मार्स यहाँ पर है, नहीं तो आप उधर पृथ्वी मत देखिएगा, ठीक है। तो ये वाली लाइन देख रहे हैं, ये वाली लाइन ये इस साइड है, और ये वाली लाइन यहाँ, ये वाली लाइन मैं देख रहा हूँ इधर है, और ये वाली लाइन इधर है। तो इसी के बीच में ये देखिए, ये क्या दिख रहा है, इसी के बीच में, इसी के बीच में आपका दिख रहा है धूम के, ठीक है। तो ये एस्ट्रॉयड दिख रहा है, धूम कहते हैं एस्ट्रॉयड दिख रहा है, ठीक है, एस्ट्रॉयड बेल्ट यही है, ठीक है। तो ये एस्ट्रॉयड बेल्ट दिख रहा है। तो चलते हैं यहाँ पर हम देखते हैं एस्ट्रॉयड बेल्ट के बारे में। यहाँ भी हमने फिगर भी बनाया है, एस्ट्रॉयड क्षुद्र ग्रह दिख रहा था, ठीक है। मंगल ग्रह, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच क्षुद्र ग्रह जो एस्ट्रॉयड है, पथरीले और धातुओं के ऐसे पिंड जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं, तो यही है, ठीक है, यही है। तो ये इसी में देखता है कि कभी-कभी ये हो सकता है पृथ्वी पर ना आ जाए। अगर पृथ्वी, ये बहुत एक हज़ार किलोमीटर तक भी हो सकते हैं, एक हज़ार मीटर तक भी हो सकते हैं, तो बहुत बड़े हो सकते हैं ये, ठीक है। तो याद रखेंगे।
एस्टेरॉयड कहाँ बेल्ट कहाँ पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति के कक्षा के, वो मंगल और बृहस्पति के कक्षा के बीच में। अब देखिए तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने के लिए प्रकाश वर्ष की इकाई क्या है? यही है, ठीक है। अब देखिए व्यवस्थित तारों के समूह नक्षत्र मंडल या तारामंडल या कंस्टेलेशन कहलाता है। जो व्यवस्थित तारों का समूह होता है, जैसे ये देख लीजिए, ये तारामंडल है, कंस्टेलेशन है, ठीक है। ये देखिए टेरस एरे, ये सब किसके हैं? व्यवस्थित तारों के समूह कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, ये तारे टिमटिमाते नहीं हैं, कभी भी तारे टिमटिमाते नहीं हैं। जो वायुमंडल होता है उसी से हमको लगता है कि तारे टिमटिमाते हैं, लेकिन तारे ऐसा काम नहीं करते हैं, ठीक है। तारे नहीं टिमटिमाते हैं। कभी भी पेपर में आ जाए कि तारे टिमटिमाते हैं, कह दीजिए तारे नहीं टिमटिमाते। हमें वायुमंडल के इतने धूलकण होते हैं वायुमंडल में कि हमको टिमटिमाते हुए तारे दिखाई देते हैं, ठीक है, उनका प्रकाश प्रकाश, ठीक है। अंतरिक्ष यान के बाहर बाहर का तापमान बहुत कम, मतलब दो सौ सत्तर दशमलव चार पाँच डिग्री सेल्सियस होता है, माइनस, ठीक है, तो बहुत कम माइनस दो सौ सत्तर होता है, जो पृथ्वी तल से बहुत कम होता है, ठीक है। अब देखिए इवेंट होराइजन, वह एक ऐसी सीमा बाउंड्री है जो अंतरिक्ष में ब्लैक होल के चारों ओर के क्षेत्र को परिभाषित करती है। इस सीमा के अंदर किसी भी घटना का प्रक्षेपण संभव नहीं है, ठीक है। तो याद रखेंगे जो ब्लैक होल है, जैसे ब्लैक होल मैं ऐसे बनाया नहीं था, ये देखिए ब्लैक होल ऐसे बनाया था, इसके जो अंदर का पार्ट होता है उसी को इवेंट होराइजन, ठीक है, एक ऐसी सीमा जिसके अंदर कुछ भी लेना, प्रकाश भी लेना संभव नहीं है, ठीक है। सिंगुलैरिटी क्या होती है? सिंगुलैरिटी होती है यह अंतरिक्ष काल स्पेस टाइम में एक ऐसा स्थल है जहां खगोलीय पिंड का गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र अनंत होता है, ठीक है। अब देखिए प्राकृतिक इकाई क्या है? उष्णकटिबंधीय वर्षा, चंद्रमास, दिवस, ये सब प्राकृतिक इकाई है, ठीक है। मानक समय यह प्राकृतिक इकाई नहीं है, मानव द्वारा निर्मित किया जाता है। जैसे भारत का मानक समय नैनी से जो गुजरता है साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट है, ठीक है। निहारिका या सौरमंडल का भाग नहीं होता है निहारिका, जबकि ग्रह, उपग्रह, बौने ग्रह, प्राकृतिक ग्रह, क्षुद्र ग्रह, उल्काएँ, धूमकेतु, खगोलीय, ये सब होते हैं। किसके भाग होते हैं? ये सौरमंडल के भाग होते हैं, लेकिन निहारिका ये भाग नहीं होता है। कॉपरनिकस क्या होता है? सर्वप्रथम प्रतिपादित किया सूर्य के सौर मंडल का केंद्र है और पृथ्वी पर उसकी परिक्रमा करती है। तो कॉपरनिकस क्या? सर्वप्रथम प्रतिपादित किया सूर्य और सौर मंडल का केंद्र है।
मतलब कॉपरनिकस ने सर्वप्रथम यही बताया था कि सौर सूर्य सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। तो एक कॉपरनिकस ने ही बताया था, जो अभी आप कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। ग्रहों का घनत्व अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा घनत्व पृथ्वी का पाँच दशमलव पाँच ग्राम। पृथ्वी पर मुख्यतः लोहा होता है बत्तीस दशमलव जीरो सात, ऑक्सीजन कितना होता है तीस दशमलव एक दो, तो बत्तीस दशमलव जीरो सात और ऑक्सीजन तीस दशमलव एक दो, सिलिकॉन भी होता है। फिर बुध का घनत्व है, फिर शुक्र का, फिर मंगल का, फिर बृहस्पति का, फिर शनि का, वरुण का, वरुण का, ठीक है, वरुण का है, फिर इसका है, ठीक है, शनि से ज़्यादा है किसका, अरुण का, वरुण का घनत्व, ठीक है। ये घनत्व देख लीजिएगा, ठीक है, पूछ लिया गया था एक बार, ठीक है, किसका घनत्व ज़्यादा है। अब देखिए मंगल के ग्रह के बीच और यूरेनस ग्रह के बीच किसको पूछा था, बृहस्पति और शनि को, ठीक है। पूछा था कि मंगल और यूरेनस के बीच के कौन से ग्रह हैं, तो बृहस्पति और शनि है। तो ये सीक्वेंस याद रखिएगा, कौन किसके बीच में है, कौन कहाँ पे है। सन और पृथ्वी के बीच में कौन कौन से ग्रह हैं, तो सन और पृथ्वी बुध और शुक्र हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। गोल्डीलॉक्स जोन क्या होता है, देखिए हमारे वैज्ञानिक क्या होते हैं, एक गोल्डीलॉक्स जोन बताएं। गोल्डीलॉक्स जोन वैज्ञानिक इसलिए उसको कहते हैं क्योंकि वहाँ पर पृथ्वी पर जैसी संभावना है वैसे भी वहीं पर जीवन की संभावना हो सकती है, उसी को गोल्डीलॉक्स जोन कहते हैं। मतलब जिस जोन में पृथ्वी जैसे ग्रह मिले वही गोल्डीलॉक्स जोन कहलाता है। पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी एक बटा तीन कम हो जाए तो सबसे अधिक संभावना हमारे वर्ष की अवधि कम हो जाएगी, ठीक है। अगर पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी एक बटा तीन कम हो जाए सबसे अधिक संभावना हमारे वर्ष की अवधि कम हो जाएगी। यह सही है, कृत्रिम उपग्रह हमेशा पूर्व की दिशा की ओर प्रक्षेपित किए जाते हैं क्योंकि इससे उपग्रह के निकास वेग मिल जाते हैं। देखिए कृत्रिम उपग्रह हमेशा पूर्व की दिशा में प्रक्षेपित किए जाते हैं, इससे क्या होता है, निकास वेग से ये क्या है, हमेशा यहीं श्री हरिकोटा, यहाँ पर ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप, इधर ही से सब कुछ क्यों छोड़ा जाता है, कहीं इधर से नहीं, क्यों नहीं छोड़ा जाता है, ठीक है, पश्चिमी घाट से, क्योंकि निकास जो होता है इधर ही से होता है, पश्चिम से पूरब की तरफ हमारी पृथ्वी घूमती है ना, तो पश्चिम से पूरब निकल रही है, तो क्या ऐसे ही हमारा जो रॉकेट है वो भी सोचते हैं कि अंतरिक्ष उपग्रह है वो भी पश्चिम से पूरब की ओर निकल जाए, तो इसलिए पूरब की दिशा से छोड़ते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता है कि सभी उपग्रह पश्चिम से पूरब की ओर, मतलब पूरब की दिशा से छोड़े जाते हैं, ठीक है, पूरब दिशा की ओर छोड़े जाते हैं, ये ऐसा नहीं है, क्योंकि कुछ उपग्रह होते हैं, सभी उपग्रह पृथ्वी की ओर प्रक्षेपित नहीं किए जाए, क्योंकि ध्रुवों ध्रुवों की परिक्रमा लगाने वाले कुछ उपग्रह उत्तर और दक्षिण की तरफ प्रक्षेपित किए जाते हैं। अब हम यहाँ से प्रक्षेपित कर देंगे और ध्रुव यहाँ है तो क्या मतलब हो जाएगा उसका, कोई मतलब नहीं। तो इसीलिए सभी ग्रह की बात नहीं करते हैं। अगर यहाँ लिखा हुआ कुछ ग्रह, ठीक है, कुछ नहीं, मैक्सिमम अगर लिखा होता तब भी सही होता, लेकिन कुछ ऐसे ग्रह हैं जो ध्रुवों की परिक्रमा लगाने वाले उपग्रह उत्तर दक्षिण की ओर प्रक्षेपित किए जाते हैं, ठीक है। अब देखें, पृथ्वी के परता घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई कोई गेंद वस्तु उपग्रह के समान ही चक, पृथ्वी का चक्कर काटने लगती है। पृथ्वी दिवस क्या होता है? बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस होता है। झुकाव साढ़े तेईस डिग्री होता है। मंगल का झुकाव पच्चीस डिग्री बारह मिनट का होता है। दिन की अवधि चौबीस आवर सत्ताईस मिनट तेईस सेकंड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को, झुकाव साढ़े तेईस। अब देखिए यहाँ पर हमने दोनों लिख दिया ताकि आप दोनों में कंफ्यूज ना हो, क्योंकि सब बोलते हैं कि मंगल ग्रह पर रहा जा सकता है आगे, तो झुकाव देख लीजिए साढ़े तेईस इसका है, पच्चीस इसका है। दिन की अवधि चौबीस आवर सैंतीस मिनट और तेईस सेकंड है, किसकी? मंगल की ये बात करते हैं, ठीक है। चौबीस घंटे सैंतीस मिनट तेईस सेकंड। आर्यभट्ट ने पहली बार व्याख्या की थी कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमने के कारण दिन और रात होते हैं। जो अभी हमने बताया, पृथ्वी अपनी धुरी पर जो घूमता है उसी कारण और दिन और रात होते हैं, जिसको आप रोटेशन कहते हैं, परिक्रमण कहते हैं, ठीक है। जब अर्धचंद्र होता है तो फिर सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्र के बीच का कोण 90 डिग्री होता है, ठीक है। ब्लू मून जब एक ही माह में दो पूर्णिमा हो, ठीक है, तो उसको ब्लू मून कहते हैं। चंद्रमा और पृथ्वी की औसत दूरी तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर है। तो आज यहाँ पर आपको क्या मिल, पूरा ख़त्म हो गया, जितने भी सौरमंडल से क्वेश्चन बने हैं आपसे के पेपर में, यहाँ पर सब खत्म हो गया, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बाहर नहीं आपके घटना चक्र में पूछा गया है, जितना मैं लिख दिया हूँ इतना ही पूछा गया है। अब यहाँ पर कम से कम ये लगभग तीस से चालीस चालीस पेज होगा, लेकिन हमने कितने लगभग दस पेज में कन्वर्ट कर दिया है और सभी क्वेश्चन को हमने लिख दिया है, कोई क्वेश्चन आपका छोड़ा छूटा नहीं है। तो इस पीडीएफ को आप कम से कम बीस पच्चीस मिनट में आप पूरी पढ़ सकते हैं, ठीक है। दो तीन बार रिवीजन कर लेंगे, आपका इसी पीडीएफ से आ जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दीजिएगा। हाँ, एक वीडियो आएगा रक्षाबंधन के दिन, ठीक है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। ज़्यादा छः सात छः मिनट का वीडियो है, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है, उस वीडियो को देखिएगा, थोड़ा सा वो पढ़ाई से हटकर है, ठीक है, और रक्षाबंधन के दिन ही वो आएगा, ठीक है। तो आप सब उस वीडियो को वॉच करिएगा। जय हिंद, जय भारत।